हेलो बच्चों आज हमारा क्वेशन है बिच आप दा फॉलन नंबर और कंपोजिट नंबर बोला इन में से कौन सा नंबर हमारा कंपोजिट नंबर है तो कंपोजिट नंबर हमारा होता क्या है पहले हम सब्सक्राइब हम देखेंगे कंपोजिट नंबर अगर हम कंपोजिट इए, gewOhım, more than two factors, क्या कहरा, दा number बिच, more than two factors, जिसके, dhow se, ज्याधा factor होगे, more than two factors, वो हमारा होगा, composite number, वो हमारा क्या होगा, composite number, जैसे हम बात करें, four, अब four, किस-किस number से, divided होगा, one say, two say, और four, two say, से ज्यादा 1,2,3,4 factor है मतलब 2 से ज्यादा factor है तो यह हमारा composite number हो गए जैसे हमारा 8 है किस से जाएगा वह 1 से भी divide होगा 2 से भी होगा 4 से भी होगा 8 से भी होगा composite number है 9,1,3,5 दो से ज्यादा factor है तो यह हमारे क्या है composite number है वो नंबर जिसके दो से ज़्यादा फेक्टर या दो से ज़्यादा नंबरों से हो complete डिवाइट हो जाए उसको हम कहते है composite number अब देखा भाई वन के तो भाई एक ही फेक्टर होता अब 79 79 तो हमारा composite नंबर नहीं हो सकते कि इसके इसके दो इसके बहुत सारी फेक्टर होते हैं ठीक है 81 के बहुत सारी फेक्टर होते हैं दो से ज़्यादा फेक्टर होते हैं और 93 के दो से ज़्यादा फेक्टर होते हैं तो यह हमारे क्या है composite नंबर नंबर दो से ज्यादा नंबर से क्या complete डिवाइड हो जाए उसको हम कहते है कंपोजिट नमबर जैसे हम 10 की बात करेंगे एक होड वन से भी डिवाइड होगा वाई 2 से भी होगा 5 से भी होगा 10 से भी होगा तो यह हमारे कंपोजिट नमबर से